रादे रादे दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है, प्लीज क्रिप्या करके आप मेरा पूरा वीडियो देखें और मेरी बाप को समझें दोस्तों, भाईयों, बहनों, माताएं, आप सबसे मेरा निवेदन है कि आप लोग मेरे वीडियो को देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें ये देखें दोस्तों, ये मेरा लड़का है विचारा, मेरी बहुत मदद करता है, मुझे साइनिस का दिक्कत है, इसलिए ये ज़ाडू लगा रहा है, और ये मेरी लड़की है, जो बीमार है भी, इसलिए मुझे डाक्टर ने बोला था कि धूल मिट्टी से दूर रहना, त लगाता हूँ, तो देखिए कितनी मेरी मदद करता है, मा का समझदार लड़का है, बहुत प्यार करता है अपनी मा से न, जबी देखिए कितना प्यार से छारू लगा रहा है, तो दोस्तों, मेरे दोनों बच्चे समझदार हैं, और बहुत अच्छे हैं, मैं ये दिल से बो बात भी मानते हैं और समझते हो इसलिए सारा काम कराते भी हैं साथ साथ और जो समझ में आता है वो बंद कर दो नहीं भूणो बहुत दोस्तोध सब अच्छे सबसमझदार है मुझे उन पर गर्व है लड़के पर थोड़ा कम है लड़की पर मुझे जादा है कि मेरी बेटी जो है वह बहुत अच्छी है जब कहते हैं बेटिया बोज होती है लेकिन बेटिया नहीं बेटे बोज होते हैं यह गलत है अगर कोई बोले तो उसको बोलिए गलत है बोल रहा है क्योंकि बेटिया कभी बोज नहीं होते हैं बेटे बोज होते हैं वह अपना क अभी नहीं कर सकते काम लेकिन बेटी आपना भी करती है माबाप की भी ख्याल करती है और बेटे हैं तो उन्हें बस अपने आप से मतलब होता है लेकिन फिर भी मेरा बेटा भी ठीक है ख्याल करता है बात समझता है मानता है यही काफी है दोस्तों मैं जानना चाहती हूं आप लोगों से कि जब मैं ऐसे वीडियो डालती हूं ऐसे तो वो वीडियो नहीं चलता और जब मैं ऐसे वीडियो डालती हूं तो वो बहुत आगे जाता है तो मुझे ये जानना है कि संसकार की बाते तो सब लोग इस्टागराम फेस्बुक पर सब करते हैं लेकिन फिर संसकार ये बाकी जगा कहां चला जाता है यहाँ पर भी तो संसकार दिखना चाहिए ना जो चेहरे पर गोबर पोत के आते हैं वो ही समझदार होते हैं ऐसे लोग समझदार नहीं होते मेकप से ही सब पहचानते हैं बिना मेकप के कोई नहीं पहचानता किसी को इका यूपी का हथियार नमबर वन बड़े बड़े को बड़े बड़े अच्छों के आईपोन, कार, बड़ी बड़ी गाड़िया सब एक मिनिट में दिला देता है काहे कि रात में चोर लोग यहीं लेकर जाते हैं